हेलो एवरीवन वेल्कम टू आर चैनल इस वीडियो में देखेंगे क्लास फिफ्ट की सब्जेक हिंदी की कॉमी चिनिस क्वीज का कम्प्ली सॉलिशन तो चली फटा फ़र से स्टार्ट करते हैं यहां हमें एक पिक्चर गिवन है जो कि किस खेल की है सांप और सीडी की तो यहां इसे ध्यान से देखिए यहां कुछ चीजे भी लिखी हुई है जैसे तीन नमबर पे लिखा हुआ है अपने सहपाथी की भोजन की तौरार मदद कौन मदद करने के लिए शाबाज ठीक है तो यहां सीडी चर जाते हैं नेक्स में लिखा हुआ है दस में किसी बच्चे को चिड़ाने पर अन्य बच्चों को रोका बहुत अच्छा ऐसा खेल सोचो जिसमें सभी बच्चे भाग ले सके फिप पे लिखा हुआ है तो इधर काफी चीज़ें लिखी हुई है इससे रिलेट कोशन है अब सांप सीडी का आरम किस नमबर से हुआ है आरम हुआ है एक से तो यहां से लिखेंगे एक को करेक कर देंगे सेकिन है सेपाटी की भूजन की दौरान मदद करने पर क्या होगा क्या होगा सीडी चड़ेगा ठीक है तो यहां अप्शन सेकिन सही हो जाएगा थाड़ है दिव्यांग बच्चों को अपने साथ खेल में शामिल नहीं करने वाला पहुँचेगा तो यहां दिव्यांग बच्चों को अपने साथ खेल में शामिल नहीं किया तो सांप खा जाएगा और चार पर पहुँच जाएगा तो यहां अंसर करेक्ट हो जाएगा ओप्शन फूर्थ नेक्स्ट इस सहपाटी के धीमी गती से काम करने से उस पर जहलाने वाला पहुँचेगा उस पर जहलाने वाला पहुँचेगा 27 जो है यहां क्या लिखा हुआ है सहपाटी को धीमी गती से काम करने पर उस पर जहलाना तो यहां साप अगर काट जाता है 27 पर तो यहां पहु जाएगे ठीक है तो यहाँ option correct करेंगे option third next question है खेल में कितने प्रकार के सांप है खेल में कितने प्रकार के सांप है तो यहाँ 6 प्रकार के सांप है तो यहाँ option correct हो जाएगा option third next है क्रम 20 पर सांप ने काटा क्यों यहाँ एक और सामसेडी दे रखी है तो यहां लिखा हुआ है क्यों काटा है? छात्रा की दिव्यंगता पर हसी उड़ाई ठीक है? तो यहां आंसर करेक्ट हो जाएगा ओप्शिन फोर्थ छात्रा की दिव्यंगता पर हसी उड़ाई नेक्स्ट कोशिन है अच्छे अंग प्राप्ट करने पर दिव्यंग सहपाटी की प्रशनसा करने वाला पहुंचेगा 17 से 26 ठीक है? यहां 17 पर है डिरेक्ट 26 पर पहुंच जाएगे नेक्स्ट कोशिन है सबसे जादा सामसीडी खेल किसकी सहायता से खेला जाता है? पासे की सहायता से तो यहां option second करेक्ट हो जाएगा सबसे ज़्यादा लंबाई वाला साम किस नंबर पर कारता है? सबसे ज़्यादा लंबाई वाला साम कौन सा दिख रहा है? 29 नंबर वाला जो की डारेक्ट 2 पर पहुंचा देता है ठीक है? तो यहां आंसर करेक्ट हो जाएगा option 4 और last question है क्रम 10 से 18 पर पहुँचने के लिए करना पड़ता है तो साप CD गेम को फिर से देखेंगे यहाँ 10 पर क्या लिखा हुआ है किसी बच्चे को चिड़ाने पर अन्य बच्चों को रोका बहुत अच्छा तो हम यहाँ 10 से 18 पर पहुँच जाएंगे तो देखते हैं यह option यहाँ है तो यहाँ यह option नहीं दे रखा है यहाँ गलत उत्तर दे रखा है second जो की सैपाटी की दिव्यांगता पर हसी उड़ाना जो की गलत है यहाँ है अन्य बच्चों को चिड़ाने पर रोका ठीक है यह answer correct हो जाएगा यहाँ option नहीं दे रखा है तो इसे छोड़ देंगे तो यह था class 5 के subject हिंदी का complete quiz solution इससे आगे और भी quiz solution देखते रहेंगे तो जुड़े रहेंगे हमारे चैनल के साथ वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद